हेलो एंड welcome friends, स्वागत है आपका फिर मेरे यूट्यूब वीडियो में। आज हम इस LCD Keypad Shield के बटन्स को आइडेंटिफाई करेंगे। देखिए, एक LCD Keypad Shield का एक वीडियो सीरीज़ चल रहा है, उसका सेकंड वीडियो है। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। इस वीडियो में हम क्या करेंगे कि जो LCD Shield है, इसके जो अलग-अलग बटन्स है, इनको हम दबाएंगे और जो बटन दब रहा है ना, वो स्क्रीन पे लिखा हुआ आएगा कि कौन सा बटन दबाया जा रहा है। मतलब हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि ये सारे बटन्स जो है कौन सा बटन अभी प्रेस किया गया, उसके अकॉर्डिंग हम एक मेन्यू बना सकते हैं जिसमें किसी पैरामीटर्स को अप एंड डाउन कर सकते हैं, वैल्यू बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह का कुछ हम सीखने वाले हैं आज के वीडियो में, तो डेफिनेटली आपको पसंद आएगा इस सेशन। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर पिछला वीडियो देख लिया है तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो पहले उसको ज़रूर देख लेना, क्योंकि वहीं से हम शुरू कर रहे हैं। ये कोड जो आप देख रहे हो ये है ना, हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके थे किस तरह से हम कोई भी चीज़ डिस्प्ले करेंगे। देखिए ये जो कोड है ना, इससे केवल एक लाइन डिस्प्ले होगी जो कि Manmohan Pal लिखा हुआ, और ये हमने कहाँ किया था, सेटअप सेक्शन में। अभी लूप सेक्शन बिल्कुल ब्लैंक है। ठीक है, तो इस लूप सेक्शन में हम ऐसा क्या करें कि जो है हमें वैल्यू प्रिंटेड आए। तो देखिए क्या होती है, सारी वैल्यूज़ जो एनालॉग पिन ए जीरो पर जुड़ी हुई है, सारे बटन्स जो है एनालॉग पिन ए जीरो पर जुड़े हुए हैं। तो हम एक सेंसर वैल्यू लेंगे और इस सेंसर वैल्यू को रीड करवाएंगे। ठीक है, तो इस एनालॉग रीड करेंगे क्योंकि एनालॉग वैल्यू है उस सेंसर की। ठीक है, सभी रेसिस्टर के थ्रू जुड़े हुए हैं। वैसे अगर आपने जो है मेरी एक वीडियो सीरीज़ देखी हो जिसमें नोड एमसीयू पे हमने कई सारे अनलिमिटेड इनपुट्स और आउटपुट दिए थे, तो आपको समझ आ रहा होगा। तो उसी तरह से क्या होगा कि इसके अंदर सेम पैटर्न यूज़ किया गया है। तो हम जो भी वैल्यू वहाँ पे रीड होगी बटन दबाने पर, कोई भी एनालॉग वैल्यू जो रिसीव होगी उसको हम प्रिंट करेंगे सीरियल मॉनिटर पर। ठीक है, तो इतना जो कोड है आप क्या करेंगे, अपलोड करेंगे। देखिए ये कोड आपको ना मेरे ब्लॉग पे मिल जाएगा। अभी ब्लॉग कैसे ढूंढना है मैं बताऊंगा आपको। ठीक है, तो फिलहाल मैंने ये कोड इसमें अपलोड किया तो आप देखेंगे कि जो बटन मैं दबा रहा हूँ, यहाँ स्क्रीन पे कुछ नहीं हो रहा ना, एलसीडी पे कुछ नहीं होगा। अभी जो हमने किया है सीरियल मॉनिटर पे किया है, तो हमें सीरियल मॉनिटर बिगिन करना पड़ेगा। ये बटन दबाया मैंने और देखिए यहाँ पर मैंने सीरियल मॉनिटर बिगिन किया। अभी आप देखिए जब मैं यहाँ पर ये बटन दबा रहा हूँ सेलेक्ट वाला, तो देखिए वैल्यू कितनी हो रही है, सिक्स हंड्रेड कुछ हो गई है। ठीक है, और जब मैं कोई और बटन दबाता हूँ, यहाँ पर देखिए लेफ़्ट वाला बटन दबाया तो वैल्यू फोर हंड्रेड कुछ हो रही है। ठीक है, तो वैल्यू एग्जैक्ट कितनी होगी वो मैं बता दूंगा आपको। अप दबाने पर देखिए कुछ नाइन्टीज़ की लाइन में आ रहा है ना, और ये डाउन बटन दबाने पर देखिए ये टू फिफ्टीज़ की लाइन में आ रहा है। ओके, और अगर मैं राइट बटन दबाता हूँ तो ये वैल्यू ज़ीरो आ रही है। ठीक है, तो हर एक बटन दबाने पे कोई एनालॉग वैल्यू आ रही है, तो वो वैल्यू कितनी होगी और कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कितनी आनी चाहिए। अच्छा, रीसेट बटन भी है, वो रीसेट बटन ऑन बोर्ड रीसेट से जुड़ा है। ठीक है, तो चलिए अभी आप क्या करेंगे, आप मेरे ब्लॉग पे जाएंगे। ब्लॉग कहाँ पर है, देखिए जब कोई बटन नहीं दबाए तो कितना वैल्यू है, वन ज़ीरो टू थ्री। ठीक है, तो हम यहाँ पे ब्लॉग पे जाएंगे। इस ब्लॉग पे देखिए पिछला वीडियो का यहाँ दिया हुआ है मटेरियल।
तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सारी डिटेल्स मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था। देखिए आज जो हमें सीखना है ना वो ये है कि देखिए राइट बटन दबाने पर वैल्यूज़ जो है जीरो से लेकर सिक्सटी के बीच में आएगी। अप बटन दबाने पर जो है सिक्सटी से लेकर टू हंड्रेड और डाउन बटन दबाने पर टू हंड्रेड से फोर हंड्रेड, इसी तरह से सेलेक्ट बटन दबाने पर सिक्स हंड्रेड से एट हंड्रेड ये वैल्यूज़ आएगी। ठीक है, तो ये वैल्यूज़ मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए। इसके अकॉर्डिंग आप एक कोड बना लेंगे कि जो बटन दबा है उसमें जो वैल्यू आई है सेंसर वैल्यू, उसको कंपेयर कर लेंगे कि वो लोअर लिमिट से अपर लिमिट के बीच में है तो ये बटन दबाया गया। देखिए क्या होगा कि जब जब वोल्टेज अप एंड डाउन होगी, जैसे मान लीजिए हमने किसी बैटरी से जोड़ा है, तो जब जब वोल्टेज अप एंड डाउन होंगे बैटरी के तब तब ये वैल्यूज़ अप एंड डाउन होगी, इसलिए हमें पूरी एक रेंज सेलेक्ट करनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए तो अब आगे हम क्या करते हैं, ये जो वैल्यूज़ है इसको आप ले लेंगे। अच्छा, ये ब्लॉग का जो एड्रेस है ना मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से इस ब्लॉग को एक्सेस कर सकते हो जहाँ पे कंप्लीट कोड भी आपको मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर मैंने जो है कुछ वैल्यूज़ यहाँ दिखाई है, इसको हम डिस्कस करते हैं। ओके, तो जो वैल्यूज़ वहाँ थी उसके हिसाब से हमने ये वाले इफ़ कंडीशन एक अप्लाई की है। देखिए सबसे पहले देखिए अगर रेंज जो है सिक्स हंड्रेड से सॉरी सिक्सटी से टू हंड्रेड के बीच में होगी तो हम यहाँ पर डिस्प्ले करेंगे क्या, अप। और जब वैल्यू जो है टू हंड्रेड से फोर हंड्रेड के बीच में होगी तब सीरियल मॉनिटर पर भी क्या डिस्प्ले होगा कि डाउन बटन प्रेस्ड और एलसीडी पे डिस्प्ले होगा डाउन। ठीक है, सिंपल स्टेटमेंट से। और अगर जो है सेंसर की वैल्यू कितनी हुई फोर हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड, तो सीरियल मॉनिटर पे प्रिंट होगा, क्या प्रिंट होगा, लेफ़्ट बटन प्रेस्ड। ठीक है, और एलसीडी पे डिस्प्ले होगा लेफ़्ट। ओके, और अगर सेंसर की जो वैल्यू है वो ज़ीरो हुई तो ज़ीरो आपको याद होगा राइट के लिए था। ठीक है, तो एलसीडी पर राइट प्रिंट होगा और सीरियल मॉनिटर पे भी राइट प्रिंट होगा। और अगर सेंसर की वैल्यू हुई कितनी सिक्स हंड्रेड से एट हंड्रेड तो प्रिंट होगा क्या, सेलेक्ट बटन प्रेस्ड हुआ है। ठीक है, और ये सेलेक्ट जो है प्रिंट आएगा। ठीक है, तो इस पूरे को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और ये वैल्यूज़ थी इसके अकॉर्डिंग मैंने उसको बनाया और इसको कॉपी करके मैं ले जाऊँगा अपने कोड में। ठीक है, तो ये जो ब्लॉग का एड्रेस आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वीडियो के, वहाँ से ब्लॉग पे जाके आप पूरा कंप्लीट कोड भी ले पाएंगे। ठीक है, तो फ़िलहाल मैंने क्या किया, इसको अपने उस बेसिक कोड में यहाँ पर मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ इसको कॉपी पेस्ट किया और कॉपी पेस्ट करने के बाद हम इसको अपलोड करेंगे। ये वाला स्टेटमेंट की अभी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो इसको मैं अब अपलोड कर देता हूँ। ठीक है, जैसे इसको अपलोड करेंगे फिर देखते हैं हमारे स्क्रीन में क्या चेंजेस आए हैं। ठीक है, तो ये पूरा कोड जो है आपको मेरे ब्लॉग पे मिल जाएगा, ऑफ कोर्स मिलेगा, मैं बोल रहा हूँ तो आपको विज़िट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये मैंने अपलोड बटन दबाया और अपलोड बटन दबाने के बाद देखिए यहाँ पे क्विकली जो है कंपाइल हो गया और अपलोडिंग स्टार्ट और डन। ओके, तो मैं आपके सामने अभी उठा लाता हूँ स्क्रीन, ये रही हमारी। और अब देखिए मैं यहाँ पे बटन दबाता हूँ, ये वाला बटन दबाया तो सेलेक्ट बटन दबाए, ठीक है। अभी बटन छोड़ने के बाद स्क्रीन जो है क्लियर नहीं हो रही है, ठीक है, कोई बात नहीं, हमने क्लियर का मैसेज दिया भी नहीं था, पर जब बटन दबाते हैं तब सीरियल मॉनिटर पे भी मैसेज आ रहा है और यहाँ स्क्रीन पे भी लिखा आ रहा है। ओके, अब हम दूसरा बटन दबाते हैं, देखिए लेफ़्ट वाला बटन दबाते हैं तो लेफ़्ट आ रहा है स्क्रीन पे लिखा हुआ, और वहाँ पे भी वैल्यू चेंज हुई साथ में लिखा हुआ आ रहा है, देखिए सीरियल मॉनिटर पे भी कि लेफ़्ट बटन प्रेस्ड, ठीक है। अप वाला बटन दबाने पर देखिए कुछ आ नहीं रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको वापस हम देखेंगे कोड को, अगर कोई मिस्टेक हुई होगी तो। और अब डाउन बटन दबाने पर ऑफकोर्स डाउन लिखा हुआ आ रहा है दोनों तरफ, सीरियल मॉनिटर पे भी और स्क्रीन पर भी। और राइट वाला बटन जो कि वैल्यू जीरो थी, देखिए लिखा हुआ आ रहा है दोनों तरफ राइट, ठीक है। तो अब हमें कुछ ऐसा करना है, एक तो ये स्क्रीन पे जो बटन छोड़ने के बाद जो लिखा हुआ रह जाता है ना, एक तो स्क्रीन क्लियर हो जाए, दूसरा जो है हमारा अप वाला बटन काम नहीं कर रहा है। आइए देखते हैं कोड में ऐसा क्या मिस्टेक हुआ। तो अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे देखिए सिक्स हंड्रेड हो गया है, ठीक है, सिक्स हंड्रेड से टू हंड्रेड है ना, ये नहीं होना था। इसमें से जो ये सिक्स हंड्रेड की जगह यहाँ पर केवल वैल्यू होगी सिक्सटी, कितनी होगी सिक्सटी, ठीक है। मैं फिर से विजिट कर लेते हैं ना यहाँ पे, ये देखिए यहाँ कितना है सिक्सटी, ठीक है, जीरो से सिक्सटी, मैंने गलती से यहाँ पे सिक्स हंड्रेड कर दिया है, तो इसको मैं हटा देता हूँ, एक जीरो जो है बाय मिस्टेक एडिशनल हो गया है इसमें, तो ये हमने कर दिया कितना सिक्सटी। और अब इसको एज it is जो है मैं यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। तो अब मैंने इसको अपलोड कर दिया और अपलोड करने के बाद आप देखेंगे कि ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जानी चाहिए, ठीक है। ये रहा। अब देखिए सबसे पहले ऊपर वाला ही बटन दबाते हैं, बिल्कुल जा रहा है। अप डाउन वाला दबाया है तो डाउन, लेफ़्ट वाला बटन दबाया है तो लेफ़्ट, और राइट बटन दबाया है तो राइट, और सेलेक्ट बटन दबाया तो स्क्रीन पे सेलेक्ट आ रहा है। मतलब हमने हर एक बटन को आइडेंटिफाई कर लिया कि कौन सा बटन दबाया गया, ठीक है। तो हम हर एक बटन पे एक एक फंक्शन दे सकते हैं और जब भी वो बटन दबाया जाएगा वो फंक्शन एक्टिवेट हो जाएगा। तो इस तरह से हम आगे की कोडिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि अच्छा इसमें कुछ और चेंज भी करते हैं। अगर हम चाहते हैं कि जो बटन दबाने के बाद जब छोड़ते हैं तब जो है वो वापस मैसेज गायब हो जाना चाहिए कौन सा बटन दबा था, है ना, क्योंकि करंटली कोई बटन दबा हुआ नहीं है। तो हम ये वाला जो लाइन है ना राइट बटन वाला, इसको कॉपी पेस्ट करेंगे, ठीक है। देखिए हमें पता है कि जब फुल वैल्यू होती है तब वन ज़ीरो टू थ्री होती है, तो हम यहाँ पे क्या मैसेज लिखेंगे, if sensor value double equals to one zero two three, तो क्या होगा, नो बटन प्रेस्ड, ठीक है, ऐसा लिखा हुआ आएगा सीरियल मॉनिटर पे, और स्क्रीन पे हम कर देते हैं डैश डैश डैश, ठीक है, केवल ऐसा लिखा हुआ आएगा। अब अपलोड कर देते हैं। तो अब हमने क्या किया, कोड को इतना अपडेट कर दिया कि जैसे बटन दबाएंगे बताएगा कौन सा बटन दबाए, और छोड़ते ही जो है केवल डैश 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 प्रिंट होगा, ठीक है। देखते हैं कैसे। ये देखिए यहाँ पर दिख रहा है ये डैश डैश डैश, और जब बटन दबाएंगे तब तक जो है यहाँ पे मैसेज रहेगा कौन सा बटन दबाए, छोड़ते ही क्लियर, ठीक है। तो इस तरह का इतना अपडेट हमने कर लिया है। आई होप वीडियो पसंद आया होगा। आप लाइक और कमेंट ज़रूर करें और बताएं मुझे कि आगे आप इस प्रोजेक्ट से और क्या बना हुआ देखना चाहते हैं। वैसे मैंने कुछ प्लान कर रखा है, कुछ आपको दिखाने के लिए बताता हूँ क्या। पहले आप लाइक सब्सक्राइब शेयर तो कर लो, ठीक है। तो कमेंट करोगे मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मैं बताता हूँ मैंने क्या डिसाइड किया है आपको सिखाने का। देखिए हम क्या करेंगे कि हम अगले वीडियो में जो मैंने प्लान किया, हम इसमें एक आरटीसी जोड़ेंगे, ठीक है। और आरटीसी का टाइम एलसीडी पे कैसे डिस्प्ले करना है, एक वीडियो इस चीज़ के ऊपर हो जाएगा। और उसके अगले वीडियो में मैंने सोचा कि आरटीसी में इन बटन्स के ज़रिए टाइम कैसे सेट होगा वो मैं इसमें इंक्लूड करूँगा, ठीक है। तो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना और आप कमेंट करके बता सकते हैं आप इससे और क्या-क्या बनाना चाहते हैं, ठीक है। Thank you very much, have a good day and love you all.